और ये सर्व झेल्ट करना गाम असल सुसुरार हमारों यारोना तहों हैं नंदेखाभ तुर भूत्ति पर Giving in the ये रंड़गा códंव जो की दूस की असार पर काल की परमपरा है और उर aux च्छतों का हाल बताओं च्छतों पर देखिए आप दूर दूर से लोग बेटे हुए हैं और इसे विहंगन द्रस्य के साथ में हम मंदर रंगिली चौक के च्छत के ऊपर से हम आपको दिखाना चाहते हैं प्रेम और सदभाव से भरा हुआ ये आनंद आप रंगिली चौक नंदगाओं से देख रहे हैं चाह च्छत हो चाह नीचे हो उपर हो कहीं भी हो चार तरफ भीड ही भीड है और इसके बीच में जो है वो हुरुयारे जो बरसाना से उकराए हैं जैजै स्री रादे रादे मैं दर्मिंद्र को स्वामी स्वागत करता हूँ एक बार फिर आपके अपने चैनल ब्रैस दरपन में ब्रैस दरपन परिबार इसमें जहां खड़ा हुआ है वो रंगिली चौक जहां पर आपने पिछले साम चार बजे लठा मार होली देखी बरसाना की कि कैसे भगवान स्री क्रिष्न के स्वरूप में नंदगाउं से ग्वाले आए अब ये जो आप पूरी मंडली देख रहे हैं ये रादारानी के रूप में वो गोपी है जो नंदगाउं होली खेलने के लिए हम सभी रादारानी के साथ में यहां जा रहे हैं और रादारान पूरा गुजाएमान हो रहा है समय और यहां की त्यारी है और उसे त्यारी के बाद हम नंतकाओं चलेंगे और यह जेंट पूरी तैयारी है समय त्यारी पाग बांद रहे हैं अभी तो आप देख रहे हैं पाग बांदे के बार फिर यहां से चोपई गाते हुए जाएंगे दरसंद नंद दुलारे बोर मुकट पीतांबर सोह कानन कुंडल वारे हात लकट कंबर की खोई गवन के रखवारे और काल केल खेल आए बरसाने आज होते द्वारे यह रस आप आनंद देख सकते हैं किस तरह से पाग यहां पर बांदी जा रही है पूरी तरह से तयार किया जा रहा है जैसा कि आप देख सकते हैं कि इस समय बरसाने के जितने भी हुर्या रहे हैं स्री राधारानी के रूप में राधारानी के रूप में आप से हम कुछ भाव लेना चाहते हैं यह किस तरह की लीला है जो आज आप इसमें सामिल होने आए कल नंदगाउं वाले आए थे आज हमाएं राधारानी के रूप में अपना फ़गवा लेने यह पूली का किस तरह की तैयारियां महाराजी तैयारियां ऐसी है बरसाना और न जो नंदगाउं से कल बरसाना के लिए जंडी जाती है स्वेम ठाकर जी जंडी के साथ ब्रजवासियों के संगाते बजाते हुए बरसाना जाते ऐसा ही साख्यात हमारी किसोरी जी बरसाना से जो यह सामने आपको जंडी दख रही है जंडी के साथ बरसाना से किसोरी जी आती हैं और यह डाल के सारे हम लोग यह जो तैयार है हम समझ पा रहे हैं कोई मुक्ट पेन के आया यह यह देखिए यह तो एक भगवान के सरूप है यह भगवान की लीला है बानर वालक एक सवाहुत ब्रजवासी बानर है कनया कलुत दंड वहां बचावे कि सूरी जी हमारी काम असाल सुसरार हमारों नाहर आंट रहे हमारों नाहरवे आज बेराज میں ऑensionalी की यह मोद्ध यह तो इनगे रासीया जोरी एनगे भगवारी की जैंगां बहुत दन्यवाब यहां पर है वह अलोकिक आनंद है और यह आनंद बैकुंट में भी नहीं आप यकीन मानिए अब हम सब मिलके जाएंगे नंद बाबा के महल जहां पर मारे स्वागत के लिए भगवान स्री कृष्ण स्वैम खड़े हुए हैं श्री राधारानी के कि सहाल वाले सब्सक्राइब नंद महल के लिए जा रहे हैं और यह सब वहाँ पर हमारे स्वाकत में अभी कोला के जो तैयार्य यह भो हमें अब सीधा नंद महल के लिए चलेंगे हम आइए हमारे साथ में और यह देखिया उपर से नीचे ताक पूरे नंद गाउं में इस समय यह जो तयारी है हमारे स्वागत में जेहो पूरे चौक से हम देखाएं आपको कि किस तरह से यहां पर बरसाने के जितने भी हुर्यार रहे हैं उनकी स्वागत के लिए यहां पर यह फूल लेकर आएं यह चल रहा है यह कापी टाइम से चल रहा है और यह देखिये नीचे की डरती यह रस यह रस नंद गाउं में बरस रहा है आप देख सकते हैं आप देख सकते हैं कि हम अपने घंद गाउं में खड़े पर काल की हमारी रादारानी और ठाकुर्जी के मद्द में खेली जावे हैं और विर गुलाज के जो बारिश हो रहे हैं यह अपने आप मिद्ध हैं आईये चलते हैं महल पे किस तरह के नजार रहा है नंद महल पे आईये चलते हैं और यह समाज गाइन यहां पर दन्द गाउन बरसाने के मद्द में चल रहा है कि अपने याफ में अधूद नजा रहा है और ये देखे स्री जी की जंडी बगवान स्री कृषिन स्वरूफ दौरों यहाँ पर मिले हैं और मिलकी किस तरह से यहाँ पर आनंद ले रहे हैं उसका तरशन में उतराता हूं और एक रस यह देखिया और ये आनंद है और ये जो आनंद आप देख रहे हैं ये नंद बाबा के मेल पर आप देख सकते हैं किस तरह का यहाँ आनंद बरस रहा है ये अलोकी का अनंद है और जो मैं आपको दर्सन गरा रहा हूं ये पूरे नंद महल में आप देख सकते हैं किस तरह कि यहाँ पर यह आनंद है और चारा तरह मेरे भक्ती ही भक्ते हैं और जो दर्सन में आपको करा दूँ ये अपने आप मैं अदू दर्सन और जैसा कि कि निचे दे सकते हैं समाज गायन नंदगाम बर्साने का और जैसा कि मैं आपको बता दूँ ये द्वापरकाल की वह भगवान स्री कृष्ण और राधारान की प्रेम मैं हो ली आप देख सकते हैं नंद भबन में दोनों समाजी गण जो कि एक तरफ नंदगाओं है और एक तरफ बरसाना है और ये सारा दर्सन हम कर पा रहे हैं और ये अद्मूत आनंद के आप भी दर्सन कीजिए इतना अबीर गुलाल है या सांस लेने में भी दिकत आइए देखिए गुलानंद के लाला की जै ये अद्मूत आनंद जो हमारों परस्पर आनंद है उसके आप जो दर्सन कर रहे हैं ये अपने आप में अद्मूत है ये देखिए आप इस तरह से यहाँ पर भगवान स्री कृष्णों रादरानी के मद्द ये द्वापर काल की जो प्रेम में हो हुआ है उसका दर्सन हमरों कर पा रहे हैं गाल याट कर लोग उसका द्रसन पर आप कर पा रहे हैं अगयाँ आज गूर्फ और जैसा भी आप देश सकते हैं कि नंदगाओं की इन फुंद गलियों में इस रंगिली गली के अंदर लटमार हो ली बरसाने के गोप और यहां की गोपिका नंदगाओं की यह आनंदगाओं बरस रहा है पूरे नंदगाओं के अंदर आया और दरसना आप दुपराते हैं आप लोटबादी थागाँ अच्छा आप भागवान श्री क्रिश्नो राधा रानी की जो पेम मैं अनन्न मैं भुली है उसका सवरूप आप देश सकते हैं कैसे रंगिली चोक नंदगाओं में इस समय में यहां पर यह दिव्याननदगाओं की नंदगाओं की अंद्य और यह लटामार होली जो द्वापर काल की परंपरा है हमारी उसको किस तरह से आज मी ये बिर्जबासी मनाते आ रहे हैं प्रेम और सदभाव से भरा हुआ ये आनंद आप रंगिली चौक नंदगाओं से देख रहे हैं चाह च्छत हो चाह नीचे हो उपर हो कहीं भी हो चार तरफ भीड़ ही भीड़ है और इसके बीच में जो है वो हुरुयारे जो बरसाना से उकराए हैं और जो नंदगाओं की गोपिया है वो लाटी बरसा रही है जैसा कि आप देख सकते हैं कि रंगिली चौक नंदगाओं में इस समय जो आनंद भरस रहा है वो अकर्मनिया आनंद है और वो बैकुंट में भी नहीं है आप समझ सकते हैं कि किस तरह से यहाँ पर भरसाने की गोपी रूप में यह हुरुयारे आए हैं जो भगवान स्री कृष्ण के साथ में किस तरह से यहाँ पर हो ली हो रही है यह रंगिली चौक नंद गाओं है जो की द्वापर काल की परंपरा है और मैं च्छतों का हाल बताओं च्छतों पर देखिए आप दूर दूर से लोग बैटे हुए हैं और इस विहंगं द्रस के साथ में हम मंदर रंगिली चौक के च्छत के उपर से हम आपको दिखाना च की जे और यह अनूटा हमारा पारंपरिक यह आनंद है परस पर आनंद है जो की द्वापर काल से चला रहा है कैसे भगवान सिरी कृष्ण पहले होली खेलने बरसाने आते हैं और उनके निमंत्रण के बाद फिर बरसानी की जो हुर्यारे हैं वो नंद गाओं की घोपियों क चैनल के माद्यम से और दरसे मैं देखाना चाहूँ आपको झाल करें को है और जैसा कि आपनर हमने आज का जो आनन्द लिया यह अनद जो लिया हमने भगवान कृष्ण के गाउन नंद गाउं की होली का आजका अनन्द हमारा कैसा लगा आप हमें कमेंट करके शेयर करके चैनल को ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब आप सबी को प्यार बढ़ा राधे राधे